हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका filmy updates में। दंगल जैसी फिल्मों में अपना दमदार निर्देशन दिखाने वाले Nitesh Tiwari इन दिनों अपने मोस्ट अवेटेड फिल्म ramayan को लेकर चर्चा में हैं। छोटे पर्दे पर तो कई निर्देशक ramayan बना चुके हैं, लेकिन बॉलीवुड के मोस्ट सक्सेसफुल डायरेक्टर्स में से एक Nitesh Tiwari ने जब अपनी फिल्म ramayan की घोषणा की तब से ही लोगों की उम्मीदें भी और ज्यादा बढ़ गई हैं। अब रिपोर्ट्स की माने तो बॉलीवुड दो बड़े सुपरस्टार्स को नितेश अपनी फिल्म में साथ लेने वाले हैं। ये दो बड़े सुपरस्टार्स कोई और नहीं बल्कि लड़कियों के दिलों पर राज करने वाले hrithik roshan और Ranbir Kapoor हैं। ये पहली बार है जब बड़े पर्दे पर दो हार्ट थ्रोब Ranbir Kapoor और hrithik roshan की जोड़ी एक ही फिल्म में नजर आएगी। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट्स के माने तो फिल्म 2023 के मिड में फ्लोर पर जाएगी। हालांकि अब तक फिल्म की स्टार कास्ट को लेकर ऑफिशियल घोषणा होना अभी बाकी है। उनके सूत्रों से माने तो ramayan अब तक की सबसे बड़ी इंडियन फिल्म होगी जिसमें आज के दो बड़े सुपरस्टार hrithik roshan और Ranbir Kapoor को कास्ट किया जाएगा। दोनों ही एक्टर्स इस फिल्म में काम करने के लिए मान गए हैं और दोनों ने अपने शेड्यूल से ramayan के लिए 2023 मिड ईयर के डेट्स भी ब्लॉक कर लिए हैं। रिपोर्ट्स की माने तो Nitesh Tiwari को पौराणिक फिल्म में जहां Ranbir Kapoor राम बनेंगे तो वहीं hrithik roshan फिल्म में रावण के किरदार में नजर आएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म का बजट काफी बड़ा होगा। राम और रावण के किरदार के लिए रणबीर और hrithik roshan को चुनने के बाद फिलहाल सीता के किरदार की कास्टिंग चल रही है। hrithik roshan और रणबीर की आगामी प्रोजेक्ट्स की बात करें तो दोनों ही जल्द बड़े प्रोजेक्ट्स के साथ नजर आएंगे। रणबीर जहां फिल्म ब्रह्मास्त्र और शमशेरा के साथ बिल्कुल तैयार हैं, वहीं ऋतिक भी पहली बार सैफ अली खान के साथ फिल्म विक्रम वेधा में दिखाई देंगे। तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हैं फिल्म ramayan को लेकर और आपको क्या लगता है hrithik roshan रावण के रोल में कैसे लगेंगे और Ranbir Kapoor श्री राम के रोल में कैसे लगेंगे? हमें जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।